दोस्तों, अगर आपने Flipkart से कोई भी product cash on delivery order किए हो और किया हुआ ऑर्डर का सामान आपके हाथ में मिल चुका है, लेकिन अगर आप चाहते हो कि उस सामान प्रोडक्ट को exchange या तो फिर return करना, तो आप किस तरीके से कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको 2024 का बिल्कुल न्यू प्रोसेस में आपको बताने वाला हूं कि दोस्तों, अगर आपने Flipkart से कोई भी सामान या प्रोडक्ट ऑर्डर किए हो, किया हुआ ऑर्डर का सामान प्रोडक्ट आपके हाथ में मिल चुका है, डिलीवरी बॉय के द्वारा आपके हाथ में मिल चुका है, लेकिन अब आपको ऐसा लग रहा है ये सामान मेरे लिए सही नहीं है, तो मिसिंग पैकेज, साइज डिफरेंट या तो कलर डिफरेंट, कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है तो आप दोस्तों Flipkart में ऑर्डर को आप return kaise kar सकते हैं, चलिए आज की इस वीडियो में जानते हैं। उनसे पहले अगर आप लोग हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ जल्दी से वीडियो को लाइक एंड चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर से कर लीजिएगा। तो दोस्तों, आप तो Flipkart में जो सामान प्रोडक्ट ऑर्डर किए हो कैश ऑन डिलीवरी, उनके बाद आप उन्हें return कीजिएगा तो उनका प्रोडक्ट का जो पैसा है वो आपको कब और कैसे मिलेगा, जो रिफंड का जो पैसा वो कैसे और कब मिलेगा, ये सारा जानकारी देने वाला हूँ। तो दोस्तों, सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, सबसे पहले आप लोगों को अपने फ़ोन में Flipkart ऐप को ओपन कर लेना है। जैसे ही आप अपने फ़ोन में Flipkart ऐप को ओपन कीजिएगा तो यहाँ पे आपको अकाउंट के ऊपर क्लिक करना होगा। जो अकाउंट के ऊपर क्लिक कीजिएगा तो इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। अभी आप लोगों को अपने ऑर्डर्स के ऊपर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप ऑर्डर्स के ऊपर क्लिक कीजिएगा तो आपने जितने भी सामान प्रोडक्ट ऑर्डर किए हो यहाँ पे सारा स्टेप बाय स्टेप दिख जाएगा। आप जो भी मतलब सामान प्रोडक्ट को आपका डिलीवरी हो चुका है और उसे आप exchange या return करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको अपने प्रोडक्ट के ऊपर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इनके ऊपर क्लिक कीजिएगा तो इस तरीके का इंटरफेस दिख जाएगा। जो आपका सामान प्रोडक्ट है उनका इमेज दिखेगा, उनका जो प्राइस है वो दिखेगा। अभी आप लोगों को ऊपर स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा दोस्तों return है ना, और यहाँ आपको return पॉलिसी ज़रूर से पढ़ लेना है, क्योंकि return पॉलिसी में आपको दिया जाता है ये कि दोस्तों अभी आप लोगों को दिख रहा होगा कि मैं 17 फरवरी को मैंने अपने ऑर्डर को डिलीवरी के बॉय के द्वारा मेरे को मिल चुका था। अभी भाई दोस्तों यहाँ पे हमारा जो वैलिडिटी दिया गया है, यानी कि जो return जो है ना, return का टाइम दिया जाता है, आप return उतना ही टाइम तक कर सकते हो जितना यहाँ पे दिया। देख सकते हैं 29 फरवरी तक का मेरा टाइम है, हम 29 फरवरी तक इसे return कर सकते हैं। अगर 29 फरवरी से 30 फरवरी हो जाता है तो हम लोग अपने प्रोडक्ट को, को return exchange नहीं कर पाएंगे। तो आप लोग इस बात का ध्यान ज़रूर से रखिएगा। उनके बाद आप लोगों को यहाँ पर return करने के लिए यहाँ पर आपको return के ऊपर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप return के ऊपर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आप लोगों के सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो अभी आप लोगों को यहाँ पर आप किस रीज़न से आप जो अपने जो आपने डिलीवरी मतलब जो आपका सामान प्रोडक्ट है Flipkart में आप किस रीज़न से आप इसे return करना चाहते हैं, यानी कि वापस करना चाहते हैं, तो यहाँ पे आपको पूछ रहा है रीज़न। तो आपको अपने कौन सी रीज़न है, देख सकते हैं यहाँ पे सारा रीज़न दिया गया है दोस्तों। मल्टीपल इशू, विथ प्रोडक्ट, या तो फिर दोस्तों आपका क्वालिटी प्रोडक्ट, या तो फिर दोस्तों यहाँ पे आपको दिख रहा होगा प्रोडक्ट और यहाँ पे रिसीव रॉन्ग आइटम, यानी कि कोई दूसरा मतलब एक दूसरे की कोई दूसरा प्रोडक्ट की जगह कोई दूसरा चीज़ आ चुका है, या तो फिर यहाँ पे आपका डैमेज प्रोडक्ट है, कलर डिफरेंट, या तो फिर साइज़ प्रॉब्लम, कोई भी प्रॉब्लम है अपने प्रॉब्लम को सिलेक्ट कर लीजिएगा। तो हमारा ये साइज़ प्रॉब्लम है तो अपने साइज़ प्रॉब्लम को सिलेक्ट कर लेते हैं। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे भी आप लोगों को क्या करना है, आपको जैसे ही सिलेक्ट कीजिएगा तो यहाँ पे भी आपको साइज़ को सिलेक्ट करना है जो आपका प्रॉब्लम है। अपने प्रॉब्लम को सिलेक्ट कीजिएगा तो यहाँ पर आपको कॉमेंट आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको कॉमेंट में लिखना है दोस्तों जो आपका प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे हम लोग लिख लेते हैं साइज़ इस तरीके से, और यहाँ पे प्रॉब्लम है ना, प्रॉब्लम साइज़ प्रॉब्लम, और यहाँ पे आपको दिखेगा कंटिन्यू। तो आप लोगों को कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आप लोगों के सामने कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा। अभी आप लोगों को यहाँ पर दिख रहा है दोस्तों, यहाँ पे आपको exchange और रिफंड है ना, आपको exchange और रिफंड लिखा हुआ आ रहा है। exchange, अगर आप exchange करना चाहते हैं, इस सामान प्रोडक्ट के जगह कोई दूसरा सामान लेना चाहते हैं तो आप exchange कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं इसे return करना, return करके आप अपना पैसा वापस लेना, तो यहाँ पे आपको रिफ़ंड के ऊपर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप रिफ़ंड के ऊपर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिख जाएगा। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा दोस्तों गिफ्ट कार्ड वैलेट। अगर आप चाहते हैं अपने जो रिफ़ंड का जो पैसा है वो अपने गिफ्ट मतलब फ्लिपकार्ट के गिफ्ट कार्ड वैलेट में लेना, तो ये आपको गिफ्ट कार्ड वैलेट में आप लोगों को सिलेक्ट करना होगा। तो दोस्तों अगर आप चाहते हैं अपने यूपीआई के मदद से अपने रिफ़ंड का पैसा लेना, यानी कि आपके पास फ़ोनपे, गूगल पे आप यूपीआई आईडी चलाते हैं तो आप उनसे भी अपना जो रिफ़ंड का पैसा है वो वापस ले सकते हैं। तो उनके लिए यहाँ पे आपको बैंक अकाउंट पे यूपीआई पे क्लिक कीजिएगा और नीचे में आपको दिया जाएगा दोस्तों एड न्यू यूपीआई आईडी। आपको अपने यूपीआई आईडी डाल देना है, आप लोगों को वेरीफाई कर लेना है। जैसे ही आप लोग वेरीफाई कर लीजिएगा तो आपका यूपीआई आईडी पे जो ही आपका जो रिफ़ंड का पैसा है वो मिल जाएगा। अगर आपके पास यूपीआई आईडी नहीं है, फ़ोनपे, गूगल पे वगैरह नहीं चलाते हैं, अगर आप चाहते हैं अपने बैंक अकाउंट में अपना पैसा लेना, तो यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है दोस्तों, अपने बैंक अकाउंट नीचे लिखा हुआ आ रहा होगा, इनके ऊपर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप बैंक अकाउंट के ऊपर क्लिक कीजिएगा, अगर आप पहले से कोई बैंक अकाउंट ऐड कर रखे होंगे तो यहाँ पे आपका चेंज लिखा हुआ आ रहा है, तो आप लोग चेंज कर सकते हैं अपने बैंक अकाउंट को। अगर आपने कोई भी बैंक अकाउंट ऐड नहीं किए हो तो यहाँ पे आपको ऐड न्यू अकाउंट के ऊपर क्लिक करना होगा। जैसे ही दोस्तों आप ऐड न्यू अकाउंट के ऊपर क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने कुछ न्यू इंटरफेस दिखेगा, कुछ ऐसा। तो यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि दोस्तों I कोड, यानी कि यहाँ पे आपको अपने बैंक अकाउंट का डिटेल डालना होगा। तो यहाँ पे सबसे पहला नंबर आप अपने बैंक का आईएफएससी कोड दे देना है, अपने बैंक अकाउंट नंबर दे देना है, अपने दूसरा कंफर्म करने के लिए बैंक अकाउंट नंबर देना है। फिर आपको अपने बैंक अकाउंट का होल्डर नाम, जिसके नाम से खाता है उसके ही नाम यहाँ पे देना है। उनके बाद यहाँ पे आपको अपना फ़ोन नंबर दे देना है। उनके बाद यहाँ पर आपको एड न्यू अकाउंट के ऊपर क्लिक कर देना है। इतना काम आप लोग यहाँ से कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं पिकअप एंड डिलीवरी, यानी कि दोस्तों आप जिस एड्रेस पे मतलब डिलीवरी बॉय के मतलब जिस एड्रेस पे आपने ऑर्डर किया है सामान प्रोडक्ट, अगर आप उसी जगह से आप अपने प्रोडक्ट को return करना चाहते हैं तो आपको आप अपने एड्रेस को वही रहने देना है। अगर आप चाहते हैं किसी दूसरे एड्रेस पे आप पिकअप बॉय को बुलाना, यानी कि आप दूसरे एड्रेस पे हैं, तो यहाँ पे आप लोग अपने एड्रेस को भी चेंज कर सकते हैं, बदल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पर आप लोगों को इतना सारा कुछ बता दिया हूँ। हमारा एड्रेस बिल्कुल सही है, हमने जिस एड्रेस पे ऑर्डर किया है उसी एड्रेस पे हम return भी करेंगे। और यहाँ पे हम लोग बात आती है कि दोस्तों एड बैंक अकाउंट के ऊपर क्लिक करना होगा और हम जो है अपने बैंक अकाउंट के मदद से ही अपने जो रिफ़ंड का पैसा है वो हम लेना चाहते हैं। तो सबसे पहले अपने बैंक अकाउंट का सारा डिटेल्स डाल देते हैं अच्छे तरीके से। तो चलिए फटाफट से डाल लेना। तो दोस्तों यहाँ पे आपको अपने बैंक अकाउंट का डिटेल डालने के बाद यहाँ पे आप लोगों को एड न्यू अकाउंट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप एड न्यू अकाउंट के ऊपर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आप लोगों को कंफर्म करने के लिए आएगा, तो आपको कंफर्म के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप कंफर्म कर दीजिएगा तो ये आपका सक्सेसफुली आपका बैंक अकाउंट ऐड हो जाता है। अभी आप लोग क्या कर सकते हैं दोस्तों, इतना काम करने के बाद यहाँ पे इस एरो पे क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे आपको अपना बैंक अकाउंट आ जाएगा। आपका लास्ट का तीन नंबर दिख रहा होगा, आपका बैंक अकाउंट का लास्ट का थ्री डिजिट, और यहाँ पे आपका अकाउंट में जो नाम डाले हैं वो दिख रहा होगा, तो उन्हीं के ऊपर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा दोस्तों सबमिट रिक्वेस्ट। जैसे ही आप सबमिट रिक्वेस्ट के ऊपर क्लिक कीजिएगा तो आपका फ्लिपकार्ट में जो कैश ऑन डिलीवरी आपने सामान प्रोडक्ट ऑर्डर किए हो वो किया हुआ ऑर्डर का सामान आपका return हो जाता है। return आप लोगों को हो जाता है। उनके बाद आपको आपके पास जो है दो से चार पाँच दिनों में आपके पास आएगा डिलीवरी बॉय पिकअप करने के लिए आपका जो सामान प्रोडक्ट है। उनके बाद आपका सामान आकर ले जाएगा। उनके एक से दो दिन बाद आपका जो रिफ़ंड का पैसा है वो आपके बैंक में, या तो फिर आपने यूपीआई आईडी डाले होंगे उनमें, या तो फिर आपके फ्लिपकार्ट गिफ्ट कार्ड जो वैलेट में है उनमें आपका बैलेंस ऐड हो जाएगा, यानी कि आपका रिफ़ंड का पैसा मिल जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको 2024 का बिल्कुल न्यू प्रोसेस में आपको बताया हूँ कि अगर आपने फ्लिपकार्ट से कोई भी प्रोडक्ट सामान कैश ऑन डिलीवरी ऑर्डर किए हो तो किया हुआ ऑर्डर का सामान आप इस तरीके से return या तो फिर exchange कर सकते हैं। तो अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।